Hello students, आज हम लोग अपना पहला प्रोग्राम डिस्कस करते हैं, पहला प्रोग्राम बनाते हैं python programming लैंग्वेज में। So first we write our typically first program in Python. ठीक है, अब देखिए इसमें हमने क्या किया, हमने मान लीजिए फर्स्ट प्रोग्राम हमने जो python में लिखा, हमने लिखा प्रिंट एफ प्रिंट, ठीक है, ब्रैकेट लगाया और फिर हमने यहाँ पे दे दिया हेलो और वर्ल्ड, यहाँ पे कोट्स क्लोज कर दिया और ये पहला स्टेटमेंट हो गया हमारे python प्रोग्राम का। अब इसमें क्या होगा कि this program uses a function print. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये प्रोग्राम जो है एक फंक्शन प्रिंट यूज कर रहा है, print to output a message to the screen. The message is given as an argument to print, यानी इस फंक्शन के आर्गुमेंट की जगह, आर्गुमेंट की तरह ये मैसेज प्रिंट हो रहा है हेलो वर्ल्ड। ठीक है, इसमें क्या हो रहा है कि the message is given as an argument to print and is specified in double quotes, and not only in double quotes, the same message can also be specified in single quotes और in triple quotes also. So when ex executed using the interpreter, it outputs the message. तो जब आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे, मान लीजिए आपने ये कमांड पे आपने लिखा python थ्री python थ्री और जो हमारा सोर्स फाइल का नाम है वो है हेलो डॉट पी वाई। जब आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो स्क्रीन पे आपको जो मैसेज है हेलो वर्ल्ड ये प्रिंट होके आ जाएगा और उसके बाद फिर नेक्स्ट कमांड प्रॉम्प्ट आ जाएगा और ये कमांड प्रॉम्प्ट क्या शो करेगा कि फॉर the next command के लिए ये रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना पहला प्रोग्राम python में बना सकते हैं। ठीक, अब इसके बाद बात हम करते हैं इसके इसमें इनपुट आउटपुट की। ठीक है, कि python प्रोग्राम में हम लोग कैसे इनपुट एंड आउटपुट, ठीक है, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए इसमें क्या होता है कि the function print is used for output while the function input is used for taking input from the user. तो अब python में जो फंक्शन इनपुट और आउटपुट के लिए यूज होते हैं, तो प्रिंट तो जैसे अभी हम लोगों ने यूज़ किया, print function is used for output. ठीक, इसी तरह इनपुट इसी तरह इनपुट फंक्शन हम यूज़ करते हैं किसके लिए? इनपुट फंक्शन यूज होता है यूज़र इनपुट के लिए। ठीक है, input is use for taking input from the user. अब इसमें क्या होगा कि मान लीजिए हम कोई ऐसा प्रोग्राम बनाना चाहते हैं जिसमें हम यूज़र का नेम इनपुट करें और फिर उसको हम डिस्प्ले करें, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होगा, हमने से हमने यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट हमने लिखा, ये आ गया। अब जो हमारी फाइल का नाम है, सपोज कीजिए फाइल का नाम है हमारे ग्रीट डॉट पी वाई, यहाँ पे सोर्स प्रोग्राम हमारा स्टोर है, ठीक है। अब ग्रीट डॉट पी वाई में यहाँ पे आगे स्क्रीन पे आया what is your name, what is your name, ठीक है। अब मान लीजिए हमने से नाम इनपुट किया कि सपोज कीजिए हमने नाम इनपुट किया अमन गुप्ता, अमन गुप्ता, ठीक, ये एंटर कर दिया। तो प्रोग्राम एग्जीक्यूट करके आपको ऐसे हेलो बोलेगा, हेलो अमन गुप्ता, ठीक है, और फिर से ये कमांड प्रॉम्प्ट आ जाएगा। तो इस तरह से ये आप प्रिंट प्रिंट से प्रिंट स्टेटमेंट से ये काम करेंगे और फिर इससे आप जब आप इनपुट करेंगे तो इनपुट स्टेटमेंट से आप इनपुट लेंगे और फिर इसको प्रिंट कर देंगे हेलो लगा के, ठीक। तो अब जैसे अब ये ये प्रोग्राम अगर आपको रन कराना है और स्क्रीन पे आपको अगर ये चाहिए तो इसमें आप कैसे काम करेंगे, इसमें आप ये देखिए कि our main problem is that we would like to greet exactly the name that was entered. जो नाम हम एंटर करें उसी को हमें ग्रीटिंग देनी है कि हेलो अमन गुप्ता। तो इसमें क्या करना होगा, this demands us to store the name during input and retrieve it during the output. इसका मतलब कि जब नेम इनपुट किया जा रहा है तो हमें उसे स्टोर करना है, यानी इस वाली लाइन में जो कुछ भी इनपुट हुआ वो हमें स्टोर करना है और फिर इस वाली लाइन में हमें उसको हेलो लगा के फिर प्रिंट कर देना है, ठीक। तो a variable is capable of storing a value which can be retrieved later. In fact a variable can hold different values at different times. ठीक है, कोई वेरिएबल जो है वो डिफरेंट वैल्यू को डिफरेंट टाइम में अपने पास होल्ड कर सकता है। So our program achieving the above functionality looks like this. अब हमें जो इस इस चीज़ के लिए हमें जो प्रोग्राम बनाना होगा वो ऐसे होगा। सबसे पहले तो प्रिंट करेगा, वो क्या प्रिंट करेगा, what is your name, what is your name, तो स्क्रीन पे ये प्रिंट होके आ जाएगा। उसके बाद जब हम इनपुट करेंगे तो हमने लिखे, देखिए इनपुट लिखा हमने, इनपुट को हमें किसी वेरिएबल में स्टोर करना होगा। तो वेरिएबल मान लीजिए हमने लिया, डिक्लेयर किया हुआ है नेम, तो इसमें वो वैल्यू स्टोर हो गई। अब उसके बाद जब हमको हेलो अमन गुप्ता प्रिंट कर, तो अमन गुप्ता इसमें स्टोर हो गया नेम में। फिर जब हमें वापस इसको प्रिंट करना है तो हेलो के साथ में करना है, तो इसको हम इस तरह देंगे प्रिंट, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, कोट्स लगाएंगे, हेलो दिया हमने, और इसके बाद हम लिख देंगे नेम। तो क्या होगा कि प्रिंट, ये जब प्रिंट एग्जीक्यूट होगा तो हेलो आएगा और नेम में क्या था, अमन गुप्ता, तो अमन गुप्ता प्रिंट हो जाएगा। अब इसमें क्या है कि note that the program is shown with line numbers which are not part of the program line. यानी ये प्रोग्राम जो हमने यहाँ पे आपको प्रोग्राम जो लिखना होगा, ये आपने जैसे आपने यहाँ पे लिखा line number one, line number two, line number three, जबकि ये जो लाइन नंबर आपने लिखा है वन टू थ्री, ये प्रोग्राम का पार्ट नहीं है। तब भी हमने ये आपको समझाने के लिए लाइन नंबरिंग की हुई है, क्योंकि इससे आसानी क्या होगी कि देखिए लाइन वन क्या है, prints our message asking for the user name. तो लाइन वन तो ये दिखा रहा है कि यूजर का नाम एंटर करने के लिए हम मैसेज दे रहे हैं। Line two takes the input name, ये वाली लाइन लाइन टू क्या कर रही है, इनपुट नेम को ले रही है and stores it in a variable called name, और नेम नाम के वेरिएबल में वो वैल्यू स्टोर कर दे रहा है। और लाइन थ्री में क्या हो रहा है, we use the same variable to greet the user, यानी इसी वेरिएबल को हम इस्तेमाल कर रहे हैं यूजर को बधाई देने के लिए या ग्रीटिंग देने के लिए, ठीक। अब इन दोनों देखिए लाइन नंबर वन और लाइन नंबर थ्री में आप एक चीज़ देखिए कि लाइन नंबर वन में और थ्री में दोनों में प्रिंट फंक्शन यूज हुआ है, लेकिन उसमें डिफरेंट नंबर ऑफ आर्गुमेंट्स हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे प्रिंट ये दिया हुआ है आपने पूरा स्टेटमेंट, यहाँ पे जो आपने प्रिंट दिया है साथ में वेरिएबल दिया हुआ है। तो लाइन नंबर वन के प्रिंट के जो आर्गुमेंट है वो डिफरेंट है in comparison of line number three वाले प्रिंट के आर्गुमेंट के। तो ये इसी चीज को क्या बोलते हैं, यही चीज कहलाती है पॉलीमॉर्फिज्म, पॉलीमॉर्फिज्म, ठीक है।
इसका मतलब ये हुआ कि एक्चुअल में क्या होता है कि जो प्रिंट फंक्शन है आपका, that can be invoked, that can be used with an arbitrary number of argument. मतलब print function arbitrary number of argument के साथ आप यूज कर सकते हैं। एक और जो इसमें इंटरेस्टिंग बात है नोट करने लायक, वो ये है कि लाइन नंबर थ्री में आप देख लिए कि जो दो स्ट्रिंग, एक स्ट्रिंग तो है हेलो और दूसरा नेम में है अमन गुप्ता। तो इसमें क्या है कि line number three automatic sorry printing on line number three automatically separates the two strings hello and Aman Gupta by a space. This is the default behavior of print. ठीक है, तो ये जो इस तरह से आपका हेलो और उसके बाद स्पेस लेके अमन गुप्ता लिखा हुआ आ रहा है, ये इसका आपका प्रिंट फंक्शन का डिफॉल्ट बिहेवियर है। ये अपने आप ही एक जो है इसमें स्पेस प्रोवाइड कर देता है दोनों स्ट्रिंग्स के बीच में। क्लियर? अब इसमें मान लीजिए इसी चीज़ का दूसरे एग्जाम्पल के साथ आप लीजिए। सपोज कीजिए आपने ऐसे दिया प्रिंट, ब्रैकेट लगाया आपने हेलो, यहाँ पे आपने डबल कोट्स बंद किया और कॉमा दे के आपने फिर डबल कोट्स लगा के यहाँ दिया वर्ल्ड, फिर यहाँ पे डबल कोट्स बंद किया। ठीक है, और मान लीजिए एक और आपने स्टेटमेंट दिया प्रिंट, फिर आपने यहाँ पे दिया बाय और फिर आपने यहाँ दिया वर्ल्ड, इस तरह आपने दिया। अब इसमें क्या होगा कि what will be the output of the above program. ठीक है, इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा? इस प्रोग्राम का सिंपल आउटपुट अगर आप लिखेंगे तो आउटपुट एक तो इसका आ जाएगा हेलो और वर्ल्ड, ठीक, और दूसरा इसका आ जाएगा बाय वर्ल्ड, इस तरह आ जाएगा। इसमें क्या है कि we specified neither the space nor the new line in our program.
It is the default behaviour of print. देखिए इसमें हमने ना तो इनके बीच में कोई स्पेस डिक्लेयर बताया है, डिफाइन किया है, ना हमने न्यू लाइन डिफाइन किया है। ऑटोमेटिकली ये इन दोनों स्ट्रिंग्स के बीच में एक स्पेस दे देगा, ठीक है, ये आप देख रहे हैं। और ऑटोमेटिकली इस प्रिंट के बाद जब ये प्रिंट एग्जीक्यूट होगा तो अपने आप ये नेक्स्ट लाइन में एग्जीक्यूट होगा। तो ये भी बाय डिफॉल्ट होता है python के अंदर, ठीक। This is the default behaviour of print. अब इसमें क्या होता है कि मान लीजिए अगर आपको इस इस बिहेवियर को चेंज करना है तो this behaviour can be changed with additional arguments to print, ठीक है। अगर आपको इस बिहेवियर को चेंज करना है तो आपको फिर प्रिंट के साथ कुछ एडिशनल आर्गुमेंट भी देने होंगे। अब वो एडिशनल आर्गुमेंट आप कैसे देंगे, जैसे मान लीजिए आपने कहा कि सपोज कीजिए आपने ऐसे लिखा प्रिंट, ब्रैकेट लगाया, कोट्स में आपने लिखा हेलो, ठीक है, फिर कोट्स क्लोज, फिर दूसरी स्ट्रिंग आपने यहाँ दिया वर्ल्ड, फिर कोट्स क्लोज हो गया, फिर आपने एंड में क्या लिखा, कॉमा किया, यहाँ आपने लिखा एंड इक्वल टू, और आपने यहाँ पे दे दिया चार बार हैश साइन दे दिया इस तरह से, ठीक है। इससे क्या होगा कि या इसके बाद ये तो मान लीजिए आपका लाइन नंबर वन हो गया किसी प्रोग्राम का, फिर लाइन नंबर टू में हमने हमने फिर प्रिंट दिया और प्रिंट में हमने लिखा बाय वर्ल्ड, तो मान लीजिए हमने लिखा बाय वर्ल्ड और यहाँ पे हमने लिखा S E P is equal to कितना, डबल डॉलर का साइन लगा दिया हमने ऐसे, ठीक। और तीसरी लाइन जो हमने दी प्रोग्राम की वो हमने दिया print with sep, print with sep comma and end and end comma sep is equal to a single space and end equal to comma end equal to slash n। ठीक है, ये आपने तीन स्टेटमेंट स्टेटमेंट दिए प्रोग्राम में, वन टू थ्री। तो अब देखिए इसका जो आउटपुट आएगा वो आपका आएगा इस तरह से। पहले तो आएगा आपका हेलो वर्ल्ड, हेलो वर्ल्ड, ये हो गया। फिर ये जो आपने एंड लिखा है चार बार हैश साइन, तो क्या होगा कि चार बार हैश साइन आएगा, वन टू थ्री फोर। फिर आएगा अगली स्ट्रिंग आ जाएगी बाय वर्ल्ड, तो फिर आपका आ गया बाय, और सेपरेशन की जगह पे क्या आ जाएगा, ये लिखा है bye world sep equal to double dollar sign, तो यहाँ आ जाएगा बाय और यहाँ आ जाएगा डबल डॉलर साइन, इससे सेपरेट हो जाएगी ये दोनों स्ट्रिंग बाय वर्ल्ड इस तरह। फिर ये नेक्स्ट लाइन एग्जीक्यूट होगी ये वाली, तो आएगा with sep and end and end. तो जब ये तीनों लाइनें एग्जीक्यूट होंगी ये तीनों, तो आपको ये दो प्रिंट स्टेटमेंट मिलेंगे स्क्रीन पे। अब इसको आपको समझना पड़ेगा कि कौन से स्टेटमेंट से क्या हो रहा है। तो देखिए लाइन वन में क्या हो रहा है, यहाँ पे आइए। लाइन वन में ये हो रहा है कि line one of the source code prints the two strings separated by the default separator space but ends with four hash sign। तो ये पहली लाइन जो ये हेलो वर्ल्ड, तो हेलो वर्ल्ड में देखिए एक सेपरेटर है यहाँ पे और एंड हो रहा है चार जो है हैशटैग से। ठीक, लाइन टू क्या कर रहा है, then prints bye world, लेकिन इनके बीच में सेपरेशन किसका है, डबल डॉलर साइन का। तो line two then prints the two string separately by double dollar sign and ends with the default end of line character. तो लेकिन ये एंड हो रहा है एंड ऑफ लाइन कैरेक्टर से। और line three prints the two string separated by space, ठीक है, Line जो है three prints the two strings separated by space which is explicitly specified and ends with a full stop followed by a new line. तो followed by a new line मतलब कि जो डॉलर साइन आएगा वो नेक्स्ट उस पर कमांड प्रॉम्प्ट आएगा वो नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। Hence individual strings are separated by sep and the line is ended by end, whose default values are single space and slash n respectively. ठीक है, यानी कि इस इस प्रोग्राम को करने से आपको ये पता चला कि इसमें क्या होता है कि individual strings are separated by sep, यानी जो इंडिविजुअल स्ट्रिंग है, individual strings are separated by sep, ठीक है, and the line is ended by end, and line is ended by end. ये सेपरेशन हो रहा है सेप से और एंडिंग एंड हो रहा है एंड से। और इसमें क्या चीज़ ध्यान रखने वाली है कि इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेपरेशन की सिंगल स्पेस होती है, ऐसे ब्लैंक स्पेस, और एंड की जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है वो होती है स्लैश एन, मतलब new line, new line character. इसमें एक चीज़ और ध्यान रखने वाली है कि जो हमने अभी आपको ये बना के दिखाया है प्रोग्राम, कि strings are specified in this program with single as well as double quotes. तो स्ट्रिंग को आप सिंगल कोट्स में भी डिक्लेयर कर सकते हैं और डबल कोट्स में, ठीक है। तो इस तरह से आज आपने आपको एक दो प्रोग्राम बना के बता दिए। इस तरह से आप अपनी python programming शुरू कर सकते हैं। अभी यहाँ तक में कोई डाउट्स या कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और नेक्स्ट लेक्चर में आपको एक दो और जो है एग्जाम्पल समझाएंगे इनपुट आउटपुट पे ही। और अगर कोई डाउट या कन्फ्यूज़न है तो कमेंट लाइन में कमेंट करिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.